Hi everyone, welcome to Sunny's Garden. Sunny's Garden में एक पर फिर से आप सभी का स्वागत करते हुए दोस्तों, आज की वीडियो का हमारे टोपिक है कैलेंचू. कैलेंचू विंटर का एक बहुत ही special flower होता है, जो बहुत ही long lasting होता है और बहुत सुन्दर सुन्दर इसके अंदर flower आते हैं, कई multi color में यह पाया जाता है, तो चलिए बात करते हैं कैलेंचू की complete care और propagation की, तो दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले एक request आप से करना अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें, और हाँ बेल आइकन को प्रेस करना ना बुलें, ताकि मेरी नए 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 वीडियो की notification सबसे पहले आपको मिले, यहां आप देख रहे हैं मेरे कैलेंचू के plants, और य जिसे यह कई-कई दिनों तक बिना पाने और बिना फूड के भी सर्वाइब कर जाता है, तो कैलेंचू दो तरह का पाया जाता है, एक देसी वराइटी होती है, और एक hybrid वराइटी होती है, यहां आप देख रहे हैं मेरे देसी वराइटी के plant है, जिसकी पत्तियों का पाइज काफी बड़ा होता है, और यह पत्तियों बहुत गहरी होती है, यह चम्मच नूमा शेप इनकी होती है, और अधिक सर्दी के कारण यह देख सकता है, आप इसकी पत्तियों रंग भिरंगी होती है, और इसके अंदर बहूत जवरतास बढ़िंग इस वक्त चल रही ह और लगबग 6-7 दिन के अंदर इसके अंदर flowering start हो जाएगी प्लांट हमारा hybrid variety का है और यहां देखे है hybrid variety के प्लांट की पहचान यह है कि इसकी पतियों का साइच छोटा होता और बहुत ही congested होती है इसकी जो पतियां बहुत पास-पास होती है और एककम से सकुलेंट की तरह से दिखाई देती है और जबकि इसमें आप देख सकते हो देसी वेराइटी के प्लांट में जो पतियां यह काफी दूर दूर होती है हाइब्रीड वेराइटी के जो प्लांट है इसको थोड़ा सा प्रोपोगेट करना कटिंग से प्रोपोगेट करना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है लेकिन फिर भी थोड़ी सी महनत से और थोड़ी सावधानी से करने पर यह आसानी से प्रोपोगेट हो जाता है एक तरफ जानते सी वराइटी को प्रोपगेट करना बहुत एजी होता है वहीं दूसरी तरफ हम जो हाइब्रीड वराइटी है इसको थोड़ा सा प्रोपगेट करना इजी तो है लेकिन आप अगर गार्डनिंग में बिलकुल नए हो तो थोड़ा सा सावधानी आपको रखनी होगी के इसकी कटिंग लगाने के बाद इसमें कम से कम पानी दें और सेंडी सोयल के अंदर इसको लगाएं देख पार रहे हो यह लास्ट यर के मेरे प्लांट है और मैंने एक प्लांट पर चेस किया था तर उसी से मैंने धेरो प्लांट याने कि उसी की कटिंग को ट्रिम क करके मैंने देखिए कितने सारे प्लांट इसके तयार कर लिये हैं और काफी easy to grow हो चुके है मेरे लिए यह देखिए कटिंग से ही उगाए हुए हैं सारे और यहां मैं आपको दिखाती हूं एक एक एक्जामपल यह मेरा देशी वराइटी की कटिंग है जिसको मैंने लगवग 15 से 20 दिन पहले लगाया था और यह कोपीट और वर्मी कंपोस्ट के अंदर मैंने लगाया थे देखिए कितने अच्छे से इसके अंदर रूटिंग बन चुकी है यह मेरा देशी वराइटी का आप इसकी पतियां देख सकते और इसके अंदर फ्लावरिंग भी स्टार्ट होगे यानि की बर्ड आना स्टार्ट हो चुकी है और दूसरा मैं आपको दिखाते हूं यह मेरा हाइब्रीड वराइटी की कटिंग जो मैंने लगाई थी इस वाले प्लांट से ही मैंने तोड़ इसको लगाया था इसमें देखिए इसमें भी जड़ मेरी बन चुकी है बहुत अच्छे से इसके अंदर रूट डवलप हो चुके और देखिए यह भी अभी जस्ट बहुत चोटी कटिंग है लेकिन यह भी फ्लावरिंग पर आ जाएगी और यहां मैं आपको दिखाने जा जा रही हूं यह देखिए इसके अंदर रूट डवलप हो चुकी है और बहुत ही शांदार इसको अगर हम थोड़ा सा अब सेपरेट कर देंगे यानि कि ट्रांस्प्लांट कर देंगे तो बहुत जल्दी इसके अंदर से एक प्लांट हमारा तयार हो जाएगा इसी तरीके स मैं और भी आपको दिखाते हूं इह देखिए इसके अंदर भी रूट डवलप हो चुकी है यह और आम ब्याप देख सकते हो रूटिंग इसके नदर छोटी छोटी शोटी शूटी स्मॉल रूट डवलप रही है अलगभग 25 दिन के अंदर यह रूट इसकी डवलप हो जात करते हैं अब बात करते हैं के लेंचु प्लांट की सनलाइट रिक्वाइरमेंट की दोस्तों इसको तीन से चार गंटे की दूप जो होती है इनफ होती है इससे ज्यादा इसो दूप में नहीं रखना है और स्पेशली हाइब्रीड वेराइटी को हमें बडिंग आने तक ही इस प्लावर आठे और यह तेज से दूप के अंदर भी बहुत आसानी से सर्वाइब कर जाते हैं जबकि उसके बाडिंग आ रही है और नाहीं फ्लावर आ रहे हैं तो इस शिकायत को दूर करने के लिए आमें इसको किसी ऐसी जगह पर फ्लेस करना है जहांपर उसको अंदेरा मिले यानि कि डार्कनेस हो तो इसके लिए आप अपने प्लांट को या तो किसी डार्क इस तरह की बर्ड बनी वी नजर आएंगी और बहुत ही जल्दी इसके अंदर बर्ड आने के बाद आपका जो प्लांट है वो फ्लावरिंग करना स्टार्ट कर देगा तो अब बात करते हैं के लेंचु प्लांट को लगाने के लिए मिट्टी और पोर्ट के साइज की तो दोस होता है इसके अंदर 40% सेंड लेनी है 20% गार्डन सोयल और 40% हम इसके अंदर कमपोस्ट एड़ करेंगे और बहुत ही इजी टू ग्रोव प्लांट है यह इसको अच्छी सी वैल ट्रें सोयल मिल जाए अच्छी कमपोस्ट वी तो बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करता है य जैसा कि आप जानते हैं कि कलेंचु एक सकुलेंट वराइटी का प्लांट है तो इसको बहुत ज्यादा पानी के आउशकता नहीं होती तो पानी इसमें जब दीजिए जब इसकी ऊपर की सोयल लगवग एक इंच तक ड्राई हो जाए उस वक्त इसको पानी देना है उससे ज के अंदर पानी दे पानी इसके पत्तों पर और फूलों पर नहीं पढ़ना चाहिए वरना इसके अंदर फंगस लग जाएगी बात करते हैं कलेंचु के प्लांट में फर्टिलाइजर की तो दोस्तों वैसे तो हमने जब इसकी पोटिंग सोयल बनाते हैं उसी वक्त अच्छ 우리가 युआएजर अप्लवीट लक्टिलाइजर आप दे सकते हो और फृटिलाइजर देते समय एक चीज स्कामे ध्यानकणा है कि फर्टिलाइजर सिर्फ हमें इसकी के अंदर देना है इसके पत्तों पर यहां फूलों पर फटिलाइजर नहीं डालना है और या प्लांट हमारा पंगस के कारण मर भी सकता है दूसरी चीज होती है कि time to time अपने प्लांट के अंदर जो इसकी सुखी सड़ी कली पतियां उनको हटाते रहें उसको रिमू करते रहें और इसके अंदर अगर आपको लगता है कि पतियां और इसके तने में कुछ फंगस का शिकार हो रही है हमार ये मिट्टी के अंदर जिससे तने के थुरू इसकी पतियों तक वह अपने आप पहुच जाता है और प्लांट हमारा फिर से दो दिन के लिए आप गोल कर रख दें और उसके बाद उसका अपने पोदों के अंदर दें तो उससे भी बहुत बढ़िया फायदा हमारे प्लांट को होता है और तीसरा उपाय जो बनाना पील फर्टिलाइजर बनाना के छिलकों से जो फर्टिलाइजर तयार होता है उसको भ अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके थैंक यू